है लो फ्रेंट मैं हूं संतोष आसंसोल वेस्ट वेंगौल से रीदमिक एक्टूप्मेंट की तरह से फ्रेंट आज का हमारे जो वीडियो है वह हमारे स्टेज मॉनिटर के उपर बहुत समय क्या होता है कि हम लोग स्टेज मॉनिटर सही से कस्टमाईज नहीं कर पाते हैं जिसके वज़े से प्रॉब्लम यह आता है कि प्रोग्राम के दौरान कारिकरम के दौरान बहुत ज़्यादा विशलिंग आता है बहुत ज़्यादा सीटी होता है या अन्वांटेड नॉइज होता है ये प्रॉब्लम हमारा क्यों होता है वो हमारा पैरामेटर की क्यू सही नह होने के वज़े से होता है या फिर आप बैलेंस सही से नहीं कर पाएं है तो पतलब जो भी इन्पुट सिगनल आ रहा है उसका प्रॉपर वे से ट्यून नहीं कर पाएं है या आपके मॉनिटर का जो कस्टमाइजेशन है जो अपने हमारा कोई पावर हमें नहीं देना पड़ता लेकिन अक्टिव जो होता है इसमें हमें पावर देना पड़ता है और इसके ही अंदर आपको arrow पैरमेटरिक इक्यूश सब कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा सिर्फ हमें करना क्या है कि में mixer से audio mixer से output हमारे इसके input में देना है वीच में हमारा कोई amplifier नहीं लगेगा इसमें लगा हुआ है तो आज हम लोग इस वीडियो में sound के testing करेंगे इसके price details के बारे में जानेंगे और हम लोग इसके finishing देखेंगे और देखेंगे कि इसकी quality क्या है क्या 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 इसमें company ने use किया है तो अगर आप वीडियो पे नए है तो वीडियो को like कर दीजिए चैनल पे लोग ऐसे होते हैं जिनको बस प्राइस से मतलब होता है तो मैं वीडियो के starting में ही आपको प्राइस बता देता हूं यह मॉनिटर आपको लगभग 70,000 से लेके 75,000 से लेके 75,000 से लेके 75,000 के बीच में पेर दो पीस आपको all over इंडिया कहीं भी मिल जाना चाहिए अब हम लो पे एक sticker है यहाँ पे देखिए ओडियो स्वेंटर की branding है यहाँ पे air pass के लिए air ventilation gap है और यह grill भी बहुत solid है बिलकुल professional look है cabinet का और मैं अगर कहूं कि अगर आप यह कहीं भी लगाएंगे ना तो look wise और quality wise दोनों ही नजरिये से यह बिलकुल perfect है और अगर मैं बात करूँ इस प्लास्टिक cabinet है इसमें रेटर फिक पावर की बात करूँ तो यह solar solar का हमारा मॉनिटर है में 15 इंच का है active dynamic loudspeaker देखे यहाँ पे mention है brain core technology inside मतलब इन्हों ने जो technology इसमें यूज की है वो brain core है SPL जो है इसका 133 decibel है पिक पावर यहाँ पे यह जो symbol है यह पिक पावर का है EQ मत जो है हमारा यह wavelength का design है advanced cooling system है इसमें मतलब ज्यादा यह hit नहीं होगा amplifier technology class d amplifier इसके अंदर है fashion मतलब look wise भी यह बहुत अच्छा है और bluetooth इसमें inbuilt है आप only mobile से भी इसको plug and play कर सकते हैं अब हम लोग बात करते हैं इसके side view की कि यह हमारा side view कैसा दिखता है जब आप side view है तो यहाँ पर यह पकड़ने के लिए handle से और यहाँ पर audio center की branding है यह आप देख सकते हैं कि आप इसको stand में भी लगा सकते हैं और अपने stage पर भी इसको आप align कर सकते हैं अगर मैं back view की बात करूँ तो यहाँ पर कुछ इस type का आपको back view देखने को मिलता है यहाँ पर channel A channel B के लिए दो input है यह इसका volume है यहाँ पर इसका equalization है यह gain frequency बेस ट्रेबल और यहाँ पर आप Bluetooth भी इसमें प्यार कर सकते हैं अगर आप Bluetooth प्यार करेंगे तो उसमें आपको बेस और ट्रेबल नहीं मिलता mix out आपको यहाँ से मिलेगा और यहाँ पर high pass filter on off का है 80 hertz से इसका cut up point है front head lady display मतलब इसमें power आ रहा है या नहीं आ रहा आप इसको पूछ करके रखेंगे तो सामने वाला यह जो हमारा light है यह light यह on हो जाएगा और यहाँ पर power जब इसमें line आएगी तो यह light अपना जल जाएगा signal में भी light जलेगा limiter जब आप बहुत ज़्यादा इसको pressure में लेगा और protect अगर किसी टाइप का short circuit होता है तो यह हमारा blink होगा ऐसा नहीं है कि हमारा amplifier ऊड़ जाएगा यह blink होगा हमें समझ में आ जाएगा कि मेरा कोई problem है और यहाँ पे माइक और line के लिए selectable switch है यहाँ पे आप देख सकते हैं audio center की branding में 15 quality circle पास्ट एक्टिव डाइनम on off switch है और सबसे important बात कि आप इसमें 100V से लेके 240V पावर दे सकते हैं मतलब Indian condition के हिसाब से इसको design किया गया है अगर जहाँ पे आपका voltage कम भी है वहाँ भी आप इसको लेके काम कर सकते हैं अगर थोड़ा ज्यादा है तो भी यह हमारा चलेगा ऐसा नहीं है कि हमें कोई problem हो इस type से आप hang कर सकते हैं और यहाँ भी आप इसको लगा सकते हैं यहाँ पे लगेगा ऊपर भी इस type का दो दिया हुआ है जिससे आप इसको लगा सकते हैं साथ ही आपको product के साथ एक catalog मिलता है front look कुछ इस type का है और जब आप इसको monitor को space पे align करेंगे तो look किस type का आएगा मै वो भी आपको दिखा देता हूँ यह लगभक 45 degree का angle हमारा तयार हो रहा है और बहुत well maintain किया गया है cabinets को बहुत ही properly waste design किया गया है और look wise बहुत ही अच्छा है आप इसको कहीं भी use कर सकते हैं stage में बहुत ही अच्छा मैं थोड़ा सा इसका नीचे का जो lower view है वो भी मैं आप इसको दिखाता हूं lower view कुछ इस type का है आप देख सकते है material बहुत ही अच्छा है एकदम बिलकुल premium design है और यहां पे भी देखे पकड़ने के लिए space है इस side भी आप पकड़ सकते हैं यहां पे और उपर टैनल पे भी आप इसको पकड़ सकते हैं और मात इसके अगर हम weight की ब अच्छा product है company के द्वारा और यहां से आपको अंदर भी दिख रहा होगा यहां पे देखिए acoustic home company ने यूज किया यह आपको शायद दिख रहा होगा तो overall company ने जब design किया है तो no doubt product को बहुत ही अच्छे तरीके से design किया है अभी हम फिलाल इसकी sound testing करते हैं sound testing के लिए हम लो इसको प्ले करके देख लेते हैं इसी sound की quality कैसी है किया है आप लोगों ने इस monitor की testing को सुना और testing में अगर आप लोग headphone लगाया होंगे तो आपको बिलकुल समझ में होगा कि इस monitor की quality कैसी है पैसा वसूल product आप कह सकते हैं और एक branded product है branded यहीं साब से 70 से 75 के बीच अगर यह product आपको मिल रहा है तो आप definitely इस product के साथ जा सकते हैं क्योंकि इसमें already class D के amplifier inbuilt है क्योंकि आप दो monitor के लिए एक amplifier वैसे आपको purchase करना होगा तो अगर देखा जाए तो लगभग 70,000 से कुछ कम में आपका customize होगा उससे बहतर होगा कि आप एक active monitor की तरफ shift हो जाए और सबसे बड़ी बात यह light weight है 17 kg 500 ग्राम का है inbuilt amplifier तो लेके आपको कहीं भी loss नहीं है आप इस product के साथ जा सकते हैं बट फिर भी product लेने के पहले अपने फ्रेंड शर्कल में डिस्क जरूर कर ले तो फ्रेंड अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजे चैनल पे अगर नए आप सकति है अगर